पूर्णिया में पहली पार IC, DS और सिक्षा विभाग की सहीयोग से पूरी जीले में 13,000 से अधीक बच्चे का नमानकन किया गया अस्कूल चले हम अभियान के अंतरगरत वैसे बच्चे जो आंगन बाड़ी केंद्रों में पढ़ाई पूरी कर किसी कारण आगी की सिक्षा नहीं ले पाते थे वैसे बच्चों को चिनित कर नमानकन कराया गया इस बात पर पूर्णिया के मद्ध विद्याले उफ्रेल में एक भब्बे कारेक्रम का आयूजन क्या गया जहां जीला अधीकारी ने नए नमानकित बच्चों को पुस्तक दिये मौके पर जीला पताधीकारी कुंदन को मारने कहा कि पूरे बिहार में पूर्णिया का सिक्षा दर सबसे कम है जो चिन्ता की बात है ऐसे में एक दिन में 13,000 से जादा बच्चों को अस्कूल चले हम अभ्यान के तहत नमानकित क्या गया है उन्होंने कहा कि यह बच्चे देश के भविश्य हैं और इन्हें बिद्याले में संपून सिक्षा प्राप्त करने की जिम्मधारी सिक्षक और समाच के सभी वर्गों के लोगों पर है पिछले लगवाद एक महीने से स्कूल चले हैं मध्यान की आप शुरुआत की गए इसमें बेसिकली ड्रॉप आउट्स को कम करने के लिए बच्चों के ड्रॉप आउट्स को कम करने के लिए यह विशेश अभ्यान था और हर बच्चा विद्याले तक पहुचे विशेश र स्क्षा विवाद कंतर के डियो साह उसको देखते हैं तो यह था कि दोनों के बीच प्रापर हैंड शेकिंग कराना और हम लोगों में पहले आंगनवारी के जितने भी बच्चे थे जो छे साल से बड़े हैं और इनका एडिशन होना था उनकी लाइन लेस्टिंग कराया हम और 13,422 बच्चे इडेंटिफाई टिये गए और जितने भी आंगनवारी थे उनको हर एक किसी स्कूल से उसको टैग किया गया जो उनके अगरेज एरिया में यह पूरा जो एक टास्क दिया गया गया और डियो साहब को यह दिया गया है कि जितने भी स्कूल से उसमें जब बहुत सारे पडूस में अवेरमेस नहीं है कि अपने बच्चों के स्कूल में धूरा एन चल रहा है और इसी तरह के फैर्श्टिव महाल में चल रहे हैं खासकर यह बात है है कि सभी लोगों को समाज में बढ़ेना यह जबिन्ह करना यह आने वाली जो पीडी है यहीं इस जिले का भविश्य और इसके कैसे बेतर भविश्य हम लोग दे सकते हैं और एक भी बच्चा छूटी नहीं इसी का यह अभ्यान था और एक बड़े सक्सेस के रूप में यह आया है आप सबनों का भी इसमें प्रयास बहुत बढ़ा रहा है और मैं समझता ह हूँ कि अब हम लोग आगे आने वाले समय में यह भी देखेंगे कि जितने बच्चे का नामंकन हुआ है उसमें से एक भी बच्चा डॉप आउट नहीं है यह स्कूल चले हम जो विशेस अभ्यान चल रहे है उसके अंतर रगतिया करें देश दुनिया की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे है स्ट्रीट बस यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें धन्यबाद